Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो हमारी polity की क्लास चल रही थी और जैसा कि आपको पता है, polity की क्लास में हम इससे पहले राज्यपाल के बारे में पढ़ चुके हैं। आज की क्लास में हम राज्यपाल की शक्तियों के बारे में पढ़ेंगे और राज्यपाल की शक्तियाँ जो है, पावर जो है, उनको अलग अलग भागों में विभाजित किया गया है। तो सबसे पहले राज्यपाल की शक्ति अगर देखें तो सबसे पहली शक्ति है कार्यपालिका संबंधी शक्ति। सबसे पहली शक्ति कौन सी है? कार्यपालिका संबंधी शक्ति। अब कार्यपालिका में राज्यपाल राज्यपाल को क्या क्या अधिकार प्राप्त हैं क्या क्या पावर्स प्राप्त है, उनके बारे में अगर बात करें तो सबसे पहली शक्ति क्या है कि राज्यपाल जो है विधानसभा में, कहाँ पर? विधानसभा में। बहुमत दल के नेता को मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त करता है। तो विधानसभा में क्या होगा कि जब किसी राज्य में विधानसभा का गठन होता है है ना तो उस विधानसभा में बहुत सारी पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टी होती है। प्रत्येक जो सदस्य होगा उस विधानसभा का, वह अलग अलग पार्टी से हो सकता है। तो जिस पार्टी को सर्वाधिक बहुमत होगा, जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा बहुमत होगा, उस पार्टी का जो नेता होता है, उस दल का जो नेता होगा, उस नेता को मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है। किसके रूप में? मुख्यमंत्री के रूप में। और यह मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। आगे देखें कि राज्यपाल क्या करेगा, मुख्यमंत्री को नियुक्त कर देगा। तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति के पश्चात राज्यपाल क्या करेगा, उस मुख्यमंत्री से परामर्श लेगा। क्या करेगा राज्यपाल? मुख्यमंत्री से परामर्श लेगा और मुख्यमंत्री से प्राप्त परामर्शों के अनुसार राज्यपाल क्या करेगा, उस राज्य के जो मंत्रिमंडल होते हैं उस मंत्रिमंडल में मंत्रियों की नियुक्ति करता है। किसकी नियुक्ति करता है? पहले तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति करेगा। मुख्यमंत्री की नियुक्ति के पश्चात मुख्यमंत्री की सलाह के आधार पर राज्यपाल मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति करता है। क्लियर? अब आगे देखें, राज्यपाल राज्य के सर्वोच्च विधि अधिकारी। देखो राज्य में क्या होता है, राज्य का एक विधि अधिकारी होता है। विधि अर्थात कानून का अधिकारी, ऐसा व्यक्ति जो कानून का ज्ञाता हो। अब कानून का ज्ञाता कहाँ काम आता है, उसकी क्या आवश्यकता है? तो देखिए कि राज्य में क्या होगा कि राज्य की सरकार के विरुद्ध बहुत सारे केस पेंडिंग होते हैं, बहुत सारे केस होते हैं। तो उन केसों में, उन केसेस में राज्य सरकार की पैरवी करने की, क्या करने के लिए, राज्य सरकार की पैरवी करने के लिए, राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक व्यक्ति होता है, वह वकील होता है। कौन होता है? राज्य सरकार की पैरवी कौन करेगा? वकील करेगा। तो एक वकील होता है जो, जिसे हम सामान्य भाषा में सरकार का सरकारी वकील कह सकते हैं, राज्य सरकार का सरकारी वकील कह सकते हैं। तो उसको राज्य सरकार का जो सरकारी वकील होता है उसे महाधिवक्ता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? महाधिवक्ता। तो इस जो सर्वोच्च ये महाधिवक्ता है वह राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, अर्थात कानून का सबसे बड़ा अधिकारी होता है, विधि का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। और इसकी नियुक्ति भी किसके द्वारा की जाती है? तो सर्वोच्च विधि अधिकारी महाधिवक्ता की नियुक्ति भी राज्यपाल द्वारा की जाती है। क्लियर? आगे देखें, राज्यपाल राज्य के विभिन्न आयोगों के सदस्य एवं अध्यक्षों की नियुक्ति करता है। एक्चुअली क्या होता है कि प्रत्येक राज्य में बहुत सारे आयोग होते हैं। जैसे हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में राजस्थान लोक सेवा आयोग है, राजस्थान में कर्मचारी चयन आयोग है, ऐसे बहुत सारे आयोग होते हैं। तो उन आयोगों के सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, उन आयोगों के अध्यक्षों की नियुक्ति भी राज्यपाल द्वारा की जाती है। अब होता, होता ऐसा है कि कुछ राज्य ऐसे होते हैं जिनके एक ही आयोग होते हैं, यानी दो राज्यों का एक ही आयोग होगा, संयुक्त आयोग होता है।
तो ऐसे जब कंडीशन आ जाए तो वहाँ पर उनके जो अध्यक्ष और जो सदस्य है, उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ऐसी कंडीशन में उनकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा नहीं करके राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। क्लियर? आगे देखें, राज्यपाल राज्य के समस्त विश्वविद्यालयों के के कुलपति की नियुक्ति करता है। कि राज्य में क्या होता है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज होती है, बहुत सारे विश्वविद्यालय होते हैं, और उस विश्वविद्यालय का एक क्या होता है, कुलपति होता है। विश्वविद्यालय का सबसे बड़ा जो हेड होता है उसको क्या कहा जाता है, कुलपति। और उस कुलपति की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, तो कुलपति की नियुक्ति भी राज्यपाल द्वारा की जाती है, गवर्नर द्वारा की जाती है। अगली शक्ति देखें कार्यपालिका के अंदर कि राज्यपाल मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद अथवा मंत्रिमंडल के मंत्रियों को शपथ दिलाता। देखो हमने कहा कि राज्यपाल क्या करेगा, मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, मुख्यमंत्री के परामर्श के आधार पर राज्यपाल मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति करता है, और जो मंत्रिमंडल के मंत्री नियुक्त होते हैं उनको शपथ भी कौन दिलाता है, तो उनको शपथ दिलाने का कार्य भी कौन करेगा, उस राज्य का राज्यपाल करता है। तो इस प्रकार हमने राज्यपाल के कार्य, जो कार्यपालिका संबंधी शक्तियाँ देखी कि सबसे पहली शक्ति राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, मुख्यमंत्री से परामर्श लेगा उसके पश्चात, और परामर्श के आधार पर राज्यपाल क्या करेगा, उस मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति करता है। उसके बाद मंत्रिमंडल के मंत्रियों मंत्रियों के बाद वह राज्य का जो सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, जिसे हम महाधिवक्ता कहते हैं, उसकी नियुक्ति करता है। अब बात करते हैं नियुक्ति के पश्चात मनोनयन की, नॉमिनेशन की। तो राज्यपाल क्या करेगा कि संविधान के अनुच्छेद, एक अनुच्छेद है संविधान का, अच्छा ये देखिए, पहले ये देख ले कि राज्यपाल क्या करेगा कि जिन राज्यों में विधान परिषद होती है, क्या होती है, विधान परिषद। देखो विधानमंडल के दो सदन होते हैं, एक तो विधानसभा और एक विधान परिषद। तो जिन राज्यों में विधान परिषद होती है वहां कुल सदस्यों का, कुल सदस्यों का एक बटा छह सदस्यों को, कुल सदस्यों का एक बटा छह सदस्यों को कला, संस्कृति, साहित्य, विज्ञान व सहकारिता के क्षेत्र से क्या करेगा, मनोनयन करेगा। एक्चुअली क्या होता है, बात को समझे कि प्रत्येक राज्य में एक विधानमंडल होता है। प्रत्येक राज्य का क्या होता है, एक विधानमंडल, अर्थात राज्य के लिए कानून बनाने वाली संस्था, तो क्या कहेंगे, राज्य का विधानमंडल। अभी विधानमंडल कुछ राज्यों में एक सदन वाला होता है और कुछ राज्यों में दो सदन वाला। जहां पर एक सदन है वहां पर तो केवल विधानसभा, और जहां पर दो सदन है वहां पर विधानसभा के साथ साथ क्या होगा, विधान परिषद होगा। तो भारत के केवल पांच राज्य ऐसे हैं जहां पर दो सदन है। तो जहां विधान परिषद भी होती है उन राज्यों में क्या करता है राज्यपाल, उस विधानसभा के कुल सदस्यों में से, कितने सदस्यों में से, कुल सदस्यों में से एक बटा छह सदस्यों को राज्यपाल क्या करता है, मनोनीत करता है, अर्थात अपनी इच्छा से उस विधान परिषद का सदस्य बनाता है। अब ये विधान परिषद का सदस्य किन व्यक्तियों को बनाएगा, तो वह व्यक्ति क्या होते हैं, कला क्षेत्र में, साहित्य क्षेत्र में, समाज सेवा में, विज्ञान में और सहकारिता के क्षेत्र में क्या होते हैं, सम्मानित व्यक्ति होते हैं। ऐसे व्यक्तियों को क्या करेगा राज्यपाल, विधान परिषद में मनोनीत करता है। इनकी संख्या कितनी होती है, तो कुल सदस्यों की संख्या का एक बटा छह सदस्यों को राज्यपाल क्या करता है, इस प्रकार विधान परिषद में मनोनीत करता है। आगे बात करते हैं मनोनयन के अंदर ही देखें कि अनुच्छेद 333 के तहत, किसके तहत? अनुच्छेद 333 के तहत राज्यपाल अगर आवश्यक हो, अर्थात राज्यपाल को ऐसा लगे कि आवश्यक लगे, तब राज्यपाल क्या करेगा? एक सदस्य का मनोनयन करता है। कहां पर? विधानसभा में। पहले तो राज्यपाल मनोनयन करता, कर रहा था एक बटा छह सदस्यों को, कहां पर? विधान परिषद में। लेकिन अब बात कर रहे हैं विधानसभा की, कि विधानसभा में भी एक सदस्य का मनोनयन कर सकता है, लेकिन कब? जब राज्यपाल को आवश्यक लगे। और यह वह एक सदस्य कौन होगा? तो वह आंग्ल भारतीय समुदाय से होगा। कौन से समुदाय से? आंग्ल भारतीय समुदाय से एक सदस्य का मनोनयन किया जाता है। किसके द्वारा? राज्यपाल द्वारा। कहां पर? विधानसभा में। कौन से अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद 331 के तहत। लेकिन वर्तमान में 104वें संविधान संशोधन द्वारा आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का मनोनयन जो है वह समाप्त कर दिया गया। जब मैंने आपको इंडियन polity पढ़ाई तब मैंने आपको बताया था कि अनुच्छेद 331 के तहत राष्ट्रपति क्या करता है? लोकसभा में एंग्लो इंडियन आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का क्या करता है? लोकसभा में मनोनयन करता है। कौन करता है लोकसभा में? राष्ट्रपति करता है। तो उसी प्रकार राज्यपाल जो है राज्य में करेगा। कितने सदस्यों को? एक सदस्य को। और केंद्र में जो अनुच्छेद है वह है 331, तो राज्य में कौन सा है अनुच्छेद? 333। लेकिन इसके साथ साथ मैंने आपको बताया था कि वर्तमान में 104वें संविधान संशोधन द्वारा इस प्रावधान को क्या कर दिया, इनके मनोनयन को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। किसके मनोनयन को? तो आंग्ल भारतीय एंग्लो इंडियन के जो मनोनयन किया जाता है, राष्ट्र राज्यपाल जो अथवा राष्ट्रपति जो मनोनयन करता है उसको समाप्त कर दिया गया। तो इस प्रकार हमने राज्यपाल की यहाँ पर कार्यपालिका संबंधी शक्तियां देखी। अब बात करेंगे राज्यपाल की विधायी शक्तियों के बारे में कि विधायी शक्तियां क्या हैं, विधानमंडल से संबंधित राज्यपाल की कौन कौन सी शक्तियां हैं, उन शक्तियों के बारे में बात करें तो सबसे पहली शक्ति देखिए आप आपके सामने है स्क्रीन पर विधायी शक्तियों में कि राज्यपाल राज्य विधानमंडल का अभिन्न अंग होता है। जब मैंने आपको राज्य का विधानमंडल पढ़ाया तब बताया कि राज्य के विधानमंडल को सामान्यतः तीन भागों में बांटा जाता है, जिसमें एक विधानसभा होती है, एक विधान परिषद होती है और एक राज्यपाल होता है, बताया था। तो उसी प्रकार राज्यपाल जो है उस राज्य का क्या होगा, राज्य के विधानमंडल का एक अंग होता है। अतः वह अनुच्छेद एक के तहत, किसके तहत? अनुच्छेद 174 के तहत राज्य विधानमंडल का सत्र आहूत एवं सत्रावसान कर सकता है। अब देखिए सत्र आहूत करना और सत्रावसान क्या होता है, यानी अनुच्छेद एक के तहत राज्यपाल क्या कर सकता है कि उस राज्य के जो विधानमंडल है उस विधानमंडल की बैठक बैठक को बुला सकता है, विधानमंडल के अधिवेशन को प्रारंभ कर सकता है। और अगर राज्यपाल चाहे तो उस राज्य राज्य का जो विधानमंडल है उसकी जो बैठक चल रही है, उसका जो अधिवेशन चल रहा है, उसका सत्रावसान कर सकता है, अर्थात उसको समाप्त कर सकता है। आहूत करने का मतलब तो है बैठक आयोजित करना और सत्रावसान का मतलब है बैठक को समाप्त करना। और यह अधिकार किसके पास है? तो यह अधिकार राज्यपाल के पास होता है और अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत इसे यह अधिकार प्रदान किया गया। आगे बात करें अनुच्छेद एक सौ पिचहत्तर की, तो अनुच्छेद एक सौ के तहत राज्यपाल राज्य विधानमंडल में लंबित विधेयक के विरुद्ध संदेश भेज सकता है। देखो एक्चुअली क्या होता है कि विधानमंडल क्या करता है, कोई विधेयक पारित करता है है ना? तो अगर कोई विधेयक पारित नहीं हुआ हो और उस राज्य विधानमंडल में ही अटका हुआ है तो राज्यपाल क्या करेगा, उस विधेयक के संबंध में उस विधानमंडल को एक संदेश भेज सकता है, एक नोटिस भेज सकता है, एक ऑर्डर भेज सकता है। यह अधिकार किसके तहत दिया गया है? संविधान के अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर के तहत राज्यपाल को प्रदान किया गया है। आगे बात करते हैं राज्यपाल के अभिभाषण के बारे में कि राज्यपाल अपना अभिभाषण कब देता है, अपना स्पीच कब देता है। तो इसका उल्लेख जो है संविधान के अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर, वन सेवेंटी सिक्स में किया गया है। और इस अनुच्छेद के अनुसार कहा गया है कि राज्यपाल नवनिर्वाचित सदन के प्रथम सत्र की पहली बैठक में, देखो अपना अभिभाषण कब देता है राज्यपाल, अपना स्पीच कब देता है, तो सब सुने मेरी बात को ध्यान से कि जब नवनिर्वाचित सदन होगा, अर्थात जो नया निर्वाचित सदन होता है, जो नया जो सदन बनेगा, है ना, उस नवनिर्वाचित सदन की जो पहली बैठक होगी, उस पहली बैठक में राज्यपाल अपना अभिभाषण दे सकता है, राज्यपाल अपना स्पीच दे सकता है। पहली बात। दूसरी बात देखिए, एवं नव नव वर्ष के प्रथम सत्र की पहली बैठक में अपना अभिभाषण देता है। पहले तो मैंने बताया कि जो नया सदन बनेगा, उस नए सदन की जो पहली बैठक होगी उसमें अपना अभिभाषण देगा। उसके साथ साथ मैं बता रहा हूं आपको कि जो प्रतिवर्ष क्या होगा, कि जो पहले वर्ष की बैठक, प्रतिवर्ष क्या होगा कि जो पहली बैठक होगी, प्रतिवर्ष जो पहली बैठक होती है उस प्रथम बैठक में राज्यपाल अपना अभिभाषण देता है। तो ये जो राज्यपाल का अभिभाषण है, जो राज्यपाल का स्पीच है गवर्नर का, उसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर के तहत किया गया। आगे देखिए, राज्य विधानसभा द्वारा पारित विधेयक पर, अर्थात राज्यसभा राज्य की जो विधानसभा होगी वह क्या करेगी, किसी विधेयक को पारित करती है, है ना। तो जब विधेयक पारित हो जाएगा तो वह किसके पास जाएगा, वह राज्यपाल के पास जाता है। किसके पास जाता है? राज्यपाल के पास। और राज्यपाल उस पर जब स्वीकृति दे देता है, उस विधेयक को पारित कर देता है, तब वह किसका रूप ले लेता है, एक कानून का। तो देखिए इसी उसी के बारे में बताया गया है कि राज्य विधानसभा द्वारा पारित विधेयक पर राज्यपाल की स्वीकृति आवश्यक है। कि राज्य विधानसभा ने जो कानून बनाया है उसके लिए राज्यपाल की स्वीकृति आवश्यक होती है। जब राज्यपाल उस पर स्वीकृति देगा तब ही वह विधेयक कानून का रूप लेता है। क्लियर? तो राज्यपाल विधेयक को अस्वीकृत भी कर सकता है, स्वीकृति भी दे सकता है या पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। मैंने आपको बताया कि विधानमंडल कोई प्रस्ताव पारित करती है तो वह राज्यपाल के पास जाता है। राज्यपाल अगर उसको स्वीकृति देगा तो वह कानून बन जाएगा। राज्यपाल चाहे तो उसे अस्वीकृत भी कर सकता है और राज्यपाल अगर चाहे तो उसको पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। अब आगे देखें कि राज्यपाल यदि किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाता है, किसके लिए? पुनः विचार करने के लिए अगर राज्यपाल किसी विधेयक को लौटा देता है तथा राज्य विधानमंडल दूसरी बार उस विधेयक को पारित कर देता है। देखो राज्यपाल ने क्या किया कि उस विधेयक, एक विधेयक राज्यपाल के पास गया, राज्यपाल ने पुनर्विचार के लिए लौटा दिया उस विधेयक को विधानमंडल को। तो विधानमंडल क्या करेगा, उस विधेयक को अगर पुनः पारित करके वापस सेकंड टाइम राज्यपाल के पास भेजती है, तो ऐसी कंडीशन में सेकंड टाइम जब राज्यपाल के पास वापस जाता है तब राज्यपाल उसको स्वीकृति देने के लिए बाध्य होता है। ऐसी कंडीशन में राज्यपाल को उसको स्वीकृति देनी ही होती।
क्लियर? तो इस प्रकार हमने विधायी शक्तियाँ देखी और विधायी शक्तियों के अंदर अगली शक्ति देखे अनुच्छेद 200 के तहत, अनुच्छेद 200 के तहत राज्यपाल किसी विधेयक को राष्ट्रपति के पास भी स्वीकृति के लिए भेज सकता है। देखो मैंने कहा कि विधानमंडल से विधेयक पारित होता है, उसके पास बाद किसके उसके बाद किसके पास जाएगा? राज्यपाल के पास। अगर राज्यपाल चाहे, राज्यपाल को किसी प्रकार का कंफ्यूजन लगता है तो अगर राज्यपाल चाहे तो उस विधेयक को राष्ट्रपति के पास भी भेज सकता है। किसके पास? राष्ट्रपति के पास। अब राष्ट्रपति भी उसी प्रकार स्वीकृति दे सकता है, उसको अस्वीकृत कर सकता है और पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। तो इस प्रकार हमने देखी कि राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति, इसके बाद हमने देखी राज्यपाल की विधायी शक्तियाँ। अब बात करते हैं आगे राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति के बारे में। तो सबसे पहले देखेंगे कि अध्यादेश एक्चुअली होता क्या है। तो देखें कि जब राज्य में राज्य का विधानमंडल नहीं चल रहा हो, अर्थात राज्य में जो राज्य का विधानमंडल है जो कि क्या करता है, कानून बनाने का कार्य करता है, अब उस राज्य विधानमंडल का सत्र नहीं चल रहा है, उसकी बैठक नहीं चल रही है, और उस दौरान राज्यपाल को लगे कि किसी विषय पर कानून बनाना अति आवश्यक है, तब राज्यपाल क्या करता है, अपनी इच्छा से एक अस्थायी कानून बनाता है, एक अस्थायी कानून लागू करता है। उस अस्थायी कानून को क्या कहा जाता है, अध्यादेश कहते हैं। क्या कहते हैं? अध्यादेश। तो यह अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वह किसके पास होती है? उस राज्य के राज्यपाल के पास। देखिए इसके अंदर कि अनुच्छेद 213 के अनुसार यदि राज्य के विधानमंडल का अधिवेशन नहीं चल रहा हो, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जब राज्य का विधानमंडल है उसकी मीटिंग नहीं चल रही हो, उसका अधिवेशन नहीं चल रहा हो, उसका सत्र नहीं चल रहा हो, ऐसी परिस्थिति में या फिर उस समय ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाए जिन पर तत्काल कार्यवाही की आवश्यकता हो, यानी ऐसी कोई कंडीशन आ जाए, तब जब कोई इमरजेंसी कंडीशन आ जाए और हमें कोई कानून बनाने की आवश्यकता हो तो राज्यपाल राज्य में अध्यादेश जारी कर सकता है, एक अर्थात एक अस्थायी कानून जारी कर सकता है, एक अस्थायी कानून को लागू कर सकता है। अभी जो अस्थायी कानून जो अध्यादेश लागू किया जाता है यह कितने समय के लिए मान्य होगा, कितने टाइम के लिए वैलिड होगा, क्योंकि जो कानून बनाया वो क्या है, अस्थायी है, टेम्परेरी है। तो जो अस्थायी कानून है वह विधानमंडल का सत्र जब प्रारंभ होगा, एक्चुअली क्या है कि राज्यपाल ने क्या कर दिया, एक अस्थायी कानून कानून बना दिया, टेम्परेरी कानून है, और वह कानून एक परमानेंट कानून कब तक नहीं होगा। देखो बात को समझे, सबसे पहले मैं आपको बताया अध्यादेश जारी कर सकता है राज्यपाल। अब अध्यादेश जो होता है एक अस्थायी कानून होता है, परमानेंट नहीं होता, वो टेम्परेरी होता है, ठीक। अब टेम्परेरी होगा तो वो परमानेंट कैसे बन सकता है, उसको कैसे परमानेंट बनाया जा सकता है? तो जब राज्यपाल ऐसा इस प्रकार का अध्यादेश जारी करता है तो अध्यादेश जारी करने के छह माह बाद उस राज्य का विधानमंडल जो है उसका अधिवेशन होना आवश्यक होता है। कि जब भी राज्यपाल कोई अध्यादेश जारी कर देता है तो अध्यादेश जारी करने के छह माह के भीतर, जैसे ही अध्यादेश जारी किया, एक अस्थायी कानून जारी कर दिया राज्यपाल ने, तो उसके छह माह के अंदर अंदर उस राज्य के विधानमंडल का अधिवेशन होना आवश्यक होता है, उस राज्य के विधानमंडल की बैठक होना आवश्यक होता है। क्लियर? अब उस बैठक में डिसाइड किया जाता है कि इस राज्य जो अस्थायी कानून बनाया इसको पारित किया जाए अथवा नहीं। अगर विधानमंडल उस अस्थायी कानून को स्वीकृत कर देता है तब तो वह क्या बन जाएगा, एक स्थायी कानून बन जाएगा, परमानेंट बन जाएगा। लेकिन उसको अस्वीकृत कर दे तब वह अध्यादेश क्या समाप्त हो जाएगा, अर्थात वह अस्थायी अस्थायी जो कानून है वह क्या हो जाएगा, समाप्त। देखिए आप आगे कि यह अध्यादेश जो है इसकी मान्यता कितने समय के लिए होती है? तो विधानमंडल का सत्र जब प्रारंभ होगा, उस सत्र के प्रारंभ होने से छह सप्ताह तक, कितने सप्ताह तक? छह सप्ताह अर्थात बयालीस दिन तक यह कानून जो है मान्य होता है। क्लियर? यह जो मान्यता है इसकी कितने समय के लिए वैलिड होता है? तो विधानमंडल की जो बैठक होती है, उस बैठक से, बैठक के प्रारंभ होने से छह सप्ताह अर्थात बयालीस दिन तक यह जो अध्यादेश है वह मान्य होता है। अब आगे देखें कि राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने के छह माह के भीतर उस राज्य के विधानमंडल का सत्र अर्थात अधिवेशन होना कंपलसरी होता है कि जब अध्यादेश जारी कर दिया, एक अस्थायी कानून लागू कर दिया, तो उसके छह माह के अंदर राज्यपाल को क्या करना, सॉरी, उस राज्य के विधानमंडल का अधिवेशन होना आवश्यक। अब उस जब राज्य का जो विधानमंडल की जो अधिवेशन होगा, उस बैठक होगी और उस बैठक में उस अध्यादेश को अगर पारित कर दिया जाए तो जो अस्थायी कानून था, जो अध्यादेश था, वह क्या बन जाएगा? एक स्थायी कानून बन जाएगा। एक टेम्परेरी जो कानून था वह एक परमानेंट कानून हो जाएगा और किसका रूप ले लेगा? अधिनियम अथवा कानून का रूप ले लेगा। लेकिन यदि राज्य का विधानमंडल उस अध्यादेश को, उस अस्थायी कानून को अस्वीकृत कर दे, अर्थात उसको एक्सेप्ट नहीं करे, तो ऐसी कंडीशन में वह अध्यादेश जो है समाप्त समझा जाता है। तो यह शक्ति जो है अध्यादेश जारी करने की, वह राज्य में किसके पास होती है? राज्यपाल के पास। और इसी प्रकार अगर केंद्र की बात करें तो केंद्र में अध्यादेश जारी करने की शक्ति राज्य के, उस केंद्र के, उस देश के राष्ट्रपति के पास होती है। किसके पास? राष्ट्रपति। अब बात करेंगे हम राज्यपाल की स्वविवेकीय शक्तियों के बारे में। किसके बारे में? स्वविवेकीय शक्तियों के बारे में। यह जो स्वविवेकी शक्तियां होती है यह दो प्रकार की होती है, एक तो होती है प्रत्यक्ष और एक होती है अप्रत्यक्ष। तो हम पहले प्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्तियां पढ़ेंगे। प्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्तियों में राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, जैसा कि आपको पता है, मैं पहले भी बता चुका हूं कि राज्यपाल जो है विधानसभा में बहुमत दल के नेता, नेता को मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त करता है। देखिए आगे, राज्यपाल राज्य का संवैधानिक तंत्र विफल होने पर राष्ट्रपति को राष्ट्रपति शासन के लिए प्रतिवेदन देता है। अब बात समझे कि राष्ट्रपति शासन होता क्या है कि जब किसी राज्य का संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए, अर्थात उस राज्य को संचालित करने वाला जो शासन व्यवस्था है वह फेल हो जाए, जैसे कि राज्य का जो राज्यपाल है, सॉरी जो मुख्यमंत्री है अथवा उसकी जो मंत्रिपरिषद है वह संविधान के अनुसार कार्य नहीं कर पाए, कार्य करने में असक्षम हो, उस कार्य को संविधान के अनुसार राज्य का संचालन नहीं कर पाए, ऐसे कंडीशन में क्या होता है, उस राज्य का संवैधानिक तंत्र जो है वह फेल हो जाता है, विफल हो जाता है। और जब इस प्रकार की परिस्थितियां उत्पन्न होती है तो राज्यपाल क्या करेगा, एक रिपोर्ट बनाकर राष्ट्रपति को सौंपता है। क्या करता है, एक रिपोर्ट बनाकर राष्ट्रपति को सौंपता है और उस दौरान राष्ट्रपति क्या कर सकता है, उस राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है। क्या कर सकता है, राष्ट्रपति शासन। और जब राज्य में, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है तो उस राज्य की समस्त शक्तियां जो है राष्ट्रपति के पास चली जाती है। किसके पास चली जाती है, राष्ट्रपति के पास। और राष्ट्रपति क्या करेगा, जब सारी शक्तियां राष्ट्रपति के पास आ गई तो राष्ट्रपति वह सारी शक्तियां किसको दे देता है, एक राज्यपाल को। तो कहने का सीधा मतलब है कि जब किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है तो उस राष्ट्रपति शासन के दौरान उस राज्य का संचालन किसके द्वारा किया जाता है, उस राज्य के राज्यपाल के द्वारा किया जाता है और किसके अनुसार, राष्ट्रपति के अनुसार किया जाता है।
देखें, इस दौरान राज्य का प्रशासन राज्यपाल संचालित करता है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया। आगे देखें कि अब राजस्थान में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगा है? तो राजस्थान में अब तक चार बार राष्ट्रपति शासन लगाया जा चुका है। सबसे पहला उन्नीस में लगा, दूसरा लगा उन्नीस सौ सतहत्तर में, तीसरा राष्ट्रपति शासन 1980 के दौरान और चौथा उन्नीस सौ बानवे के दौरान। तो इस प्रकार हमने स्वविवेकी शक्तियों में राज्यपाल की प्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्ति देखी और प्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्ति के अंतर्गत हमने देखा कि राज्यपाल जो है राष्ट्रपति से किसी राज्य में, उस राज्य में राष्ट्रपति शासन के लिए अनुरोध कर सकता है, राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए एक रिपोर्ट सौंपता है। और उस रिपोर्ट के अनुसार राज, राज्यपाल क्या करेगा, राज, उस राज्य में, सॉरी, राष्ट्रपति उस राज्य में राज्य, राष्ट्रपति शासन लगा देता है। और राष्ट्रपति शासन जब लग, लग जाता है तो उस जो राज्यपाल की शासन की जो समस्त शक्तियां है वह सारी शक्तियां किसके पास आ जाती है, उस राज्य के राज्यपाल के पास आ जाती है। क्लियर? तो हमने देखी प्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्तियां। अब बात करेंगे राज्यपाल की अप्रत्यक्ष स्वविवेकीय शक्तियों के बारे में। अप्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्तियों में देखें कि जब राज्य विधानसभा में किसी भी राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत न मिले। देखो, जैसा कि आपको पता है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और मुख्यमंत्री कौन होता है, जो विधानसभा में जिसको बहुमत अत्यधिक ज्यादा अधिक बहुमत मिलता है, जिस दल को अधिक बहुमत होता है उस दल का जो मुखिया होता है उसको मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है। लेकिन कभी-कभी कुछ कंडीशन ऐसी आ जाए यदि कि किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिले, अर्थात ज्यादा मेजोरिटी नहीं मिले किसी भी राजनीतिक दल को, तब विधानसभा में स्पष्ट बहुमत नहीं मिले, तब राज्यपाल किसको मुख्यमंत्री नियुक्त करेगा। तो ऐसी कंडीशन में राज्यपाल जो है कि एक ऐसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त कर सकता है जिस पर राज्यपाल को लगे कि वह भविष्य में अपना बहुमत साबित कर देगा। तो ऐसी कंडीशन में राज्यपाल अपने स्वविवेक से, अपनी इच्छा से एक ऐसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री के रूप, रूप में नियुक्त करता है जिस पर राज्यपाल को लगे कि वह, वह व्यक्ति आने वाले समय में अपना बहुमत साबित कर देगा। अब उसको बहुमत साबित करने के लिए कितना समय दिया जाता है, तो राज्यपाल द्वारा नियुक्त मुख्यमंत्री को, यानी जो मुख्यमंत्री राज्यपाल, जिसको राज्यपाल मुख्यमंत्री नियुक्त कर रहा है, जिसके पास स्पष्ट बहुमत नहीं है, उसको बहुमत साबित करने के लिए तीस दिन का समय दिया जाता है। कितने दिन का? तीस दिन का। और तीस दिन के अंदर अंदर उसको बहुमत साबित करना पड़ता है। और यदि वह व्यक्ति बहुमत साबित नहीं कर पाता है, अपना बहुमत प्रस्तुत नहीं कर पाता है, ऐसी स्थिति में उसे अपने पद से त्याग पत्र देना होता है। क्या करना पड़ता है? त्याग पत्र देना पड़ता है। तो इस प्रकार हमने राज्यपाल की स्वविवेकी शक्तियां देखी और हमने देखा कि जो स्वविवेकी शक्तियां है उनको दो भागों में बांटा जाता है, पहली प्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्ति और दूसरी अप्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्ति। प्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्ति के तहत राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है और अप्रत्यक्ष स्वविवेकी शक्ति के तहत हमने देखा कि किसी दल को अगर स्पष्ट बहुमत नहीं हो तो ऐसे में मुख्यमंत्री की नियुक्ति किस प्रकार की जाती है। अब बात करेंगे राज्यपाल, जो राज्यपाल है उसकी वित्तीय शक्तियों के बारे में।
इसके बारे में वित्तीय शक्ति के बारे में। तो बात करें सबसे पहले वित्तीय शक्तियां क्या होती है। तो देखो, कोई भी धन विधेयक राज्यपाल की पूर्व स्वीकृति स्वीकृति के बिना निम्न सदन में नहीं रखा जा सकता। अब सबसे पहली बात कि धन विधेयक होता क्या है। तो देखें कि जब विधानसभा द्वारा कोई प्रस्ताव पारित किया जाता है तो वह क्या कहलाता है? विधेयक कहलाता है। क्या कहलाता है? विधेयक। विधानसभा ने पारित किया या विधान परिषद ने पारित किया या विधानमंडल ने पारित कर दिया। सीधी बात कि विधानमंडल ने कोई प्रस्ताव पारित किया तो वह क्या कहलाता है? विधेयक कहलाता है। अब वह विधेयक कानून का रूप कब लेगा? जब राज्यपाल उस पर स्वीकृति देगा। कौन देगा? राज्यपाल। तो यह जो विधेयक होते हैं ये सामान्यतः अलग अलग प्रकार के होते हैं और इनको जनरली देखा जाए तो चार भागों में बांटा गया है। एक तो होता है साधारण विधेयक, जो कि साधारण किसी भी विषय पर हो सकता है। एक होता है संविधान संशोधन, जो कि संविधान में संशोधन को लेकर होता है, तो उसको कहते हैं संविधान संशोधन विधेयक। एक होता है वित्त विधेयक, जो कि उस राज्य में वित्त से संबंधित होता है। और एक होता है धन विधेयक। धन विधेयक में क्या होगा कि वित्त के साथ साथ सरकार की क्या होती है, योजनाएं शामिल होती है, उसको कहा जाता है धन विधेयक। अब धन विधेयक जो है वह केवल और केवल, ध्यान रखिए इस बात का कि जब हमने केंद्र सरकार पढ़ी तब भी देखा और जब हम राज्य सरकार पढ़ रहे हैं तब भी देख रहे हैं कि धन विधेयक केवल और केवल निम्न सदन में ही रखा जाता है। किसमें? निम्न सदन में। और राज्य में निम्न सदन कौन सा होता है? विधानसभा होती है। क्लियर? और धन विधेयक को अगर निम्न सदन में रखना भी है तो उससे पहले राज्यपाल की स्वीकृति आवश्यक होती है। राज्य में राज्यपाल की स्वीकृति आवश्यक होती है, उसी प्रकार केंद्र में राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक होती है। अब देखिए, राज्यपाल राज्य विधानमंडल के समक्ष प्रतिवर्ष बजट प्रस्तुत करता है। यह राज्यपाल की शक्ति है, राज्यपाल का कार्य है कि जो विधानमंडल है उसके समक्ष जो बजट की प्रस्तुति है किसके द्वारा की जाती है? राज्य में राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है। अगला देखें कि राज्य की संचित निधि राज्यपाल के अधिकार में होती है। अब संचित निधि क्या होती है? तो देखें कि जिस प्रकार राज्य की जो जनता है वह क्या करती है, अपना कर जो है सरकार के पास जमा करती है। तो जो कर जमा होता है, जितना भी पैसा इकट्ठा होता है सरकार के पास, उसको कहा जाता है संचित निधि। तो संचित निधि, संचित जो निधि है उस पर अधिकार किसका होता है? राज्यपाल का होता है। किसका अधिकार होता है? राज्यपाल का। अब उस संचित निधि को क्या करना पड़ता है कि सरकार जनता वापस अनेक कार्यों में लगाती है। जो सरकार जो पैसा इकट्ठा होता है, कर जो कलेक्ट होता है, उस पैसे को वापस अनेक राज्य से संबंधित कार्यों में लगाती है। तो उस पैसे को वापस विभाजित करने के लिए, अलग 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 कार्यों में विभाजित करने के लिए, अलग अलग कार्यों में विभाजित करने के लिए क्या करती है, एक प्रतिवर्ष क्या करती है, एक राज्य वित्त, प्रति पांच वर्ष बाद एक राज्य वित्त आयोग का गठन करती है। किसका गठन करती है? राज्य वित्त आयोग का। देखिए आप कि अनुच्छेद दो आई के तहत, कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद दो आई के तहत प्रति पांच वर्ष बाद, कितने वर्ष बाद? प्रति पांच वर्ष बाद राज्यपाल राज्य में एक राज्य वित्त आयोग का गठन करता है, जो कि स्थानीय स्वशासन की इकाइयों के बीच बजट का विभाजन करती है। देखो क्या करेंगे कि राज्यपाल के पास संचित निधि आ गई, अब उस संचित निधि को स्थानीय स्वशासन की जो इकाइयाँ होती है उनमें विभाजित किया जाता है। स्थानीय स्वशासन की इकाइयाँ किसे कहते हैं? तो नगर पालिका है, नगर परिषद है, जिला परिषद है, नगर निगम है, ग्राम पंचायत है, पंचायत समिति है, इन सभी को स्थानीय स्वशासन की इकाइयाँ कहा जाता है। और इन, इनको क्या है कि कार्य करने के लिए बजट की आवश्यकता होती है, पैसे की आवश्यकता होती है, तो इनको बजट का आवंटन किसके द्वारा किया जाता है? राज्य वित्त आयोग के द्वारा। क्लियर? तो राज्यपाल क्या करेगा? प्रति पांच वर्ष बाद एक राज्य वित्त आयोग का गठन करता है। क्लियर है? अब देखें आगे कि राज्य वित्त आयोग जो था इसको संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। कब हुआ था? तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा संविधान में जोड़ा गया और जिसे जून उन्नीस सौ चौरानवे में राज्य में लागू किया। हम देखो केंद्र में तो क्या किया, तिहत्तर तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ बानवे में हुआ और उसके दौरान क्या किया, संविधान में जोड़ दिया। राज्य में इसको जून उन्नीस सौ चौरानवे में लागू किया गया। तत्पश्चात उन्नीस सौ पचानवे में इस अधिनियम के तहत क्या गया, वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में राजस्थान में प्रथम वित्त आयोग की स्थापना की गई। राजस्थान में प्रथम वित्त आयोग की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में की गई और यह वित्त आयोग क्या करता है, स्वशासन की इकाइयों के बीच बजट का विभाजन करता है। क्लियर? आगे देखिए, जो राज्य का प्रथम वित्त आयोग बना उन्नीस सौ पचानवे में, उसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम अध्यक्ष में नाम आता है के के गोयल का। किनका नाम आता है? के के गोयल का। और इसी राज्य वित्त आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष की बात करें तो प्रथम महिला अध्यक्ष में नाम आता है डॉक्टर ज्योति किरण का। किनका नाम आता है? डॉक्टर ज्योति किरण का। तो इस प्रकार हमने राज्य के वित्त आयोग के बारे में बात की कि राज्य का वित्त आयोग होता क्या है, इसका कार्य क्या होता है और इसका गठन किस प्रकार किया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान समय तक राजस्थान में कुल कितने राज्य वित्त आयोगों का गठन किया जा चुका है, तो बात का ध्यान रखें, वर्तमान समय तक राजस्थान में कुल पांच राज्य वित्त आयोगों का गठन किया जा चुका है। एक वर्ष उन्नीस सौ पचानवे से उन्नीस दो हजार तक बना पहला, फिर 2002 से 2000 से 2005 तक बना दूसरा, फिर 2005 से 2010 तक तीसरा बना, 2010 से 2015 तक चौथा बना और 2015 से 2020 तक वर्तमान में जो है पांच राज्य वित्त आयोग गठित जो हुआ था वह चल रहा है। क्लियर? अब बात करते हैं राज्यपाल की न्यायिक शक्ति के बारे में, अर्थात जुडिशियल पावर जो है राज्यपाल का क्या क्या होता है। न्यायिक शक्तियों में अगर बात करें तो अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत, कौन से अनुच्छेद? आर्टिकल 161 के तहत राज्यपाल राज्य कार्यपालिका क्षेत्र, राज्य कार्यपालिका विस्तार क्षेत्र में किए गए अपराध पर किसी अपराधी की सजा का लघुकरण एवं दंड की प्रकृति में बदलाव कर सकता है। कि देखो अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत राज्यपाल जो है वह क्या कर सकता है कि उसके राज्य के कार्य क्षेत्र में किसी अपराधी द्वारा कोई अपराध किया गया है तो उस अपराध के लिए उसको जो सजा मिली है उस सजा को कम कर सकता है। क्या कर सकता है? सजा का लघुकरण कर सकता है, अर्थात सजा को क्या कर सकता है? कम कर सकता है। या फिर उसकी जो सजा मिली है, जो उसको दंड मिला है, उसकी जो प्रकृति उसमें बदलाव किया जा सकता है। जैसे उसको उम्र कैद की सजा मिली तो उसको सजा कम कर देंगे, उसको पंद्रह वर्ष की सजा मिली उसको दस कर दें। ऐसा कार्य कौन कर सकता है? राज्य में राज्यपाल कर सकता है। लेकिन वह राज्य अपराधी की फांसी की सजा में किसी प्रकार का बदलाव नहीं कर सकता।
क्लियर? तो इस प्रकार हमने एक राज्य के राज्यपाल की शक्तियों का पढ़ा। हमने देखा कि राज्यपाल की शक्तियां किस प्रकार कार्य करती है, उनके कौन कौन से पावर्स उस राज्यपाल को एक एक राज्य में राज्यपाल को कौन कौन सी शक्तियां और कौन कौन से अधिकार दिए गए हैं। तो यहाँ पर हमारे राज्य के राज्यपाल की शक्तियां समाप्त होती है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।